जिंदगी बहुत हसीन है, कभी रुलाती है तो कभी हंसाती है, लेकिन जो जिंदगी की भीड़ में खुश रहता है, जिंदगी उसी के आगे सर झुकाती है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं और इस श्लोक के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आपने जो मेहनत किया, आपने जो ट्विटर कैंपेन किया, दिलो जान से किया, क्योंकि आपको अपना हक चाहिए था, इसीलिए आपने इतना मेहनत किया और करना भी चाहिए। इसीलिए हम सब मिलकर के ने जो मेहनत किया उसका कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव फीडबैक देखने को मिला, क्योंकि आपको हम अभी दिखाने जाएंगे, दिखाने वाले हैं। शायद ये चीज कहीं ना कहीं हम लोगों के लिए, हम लोगों का जो मजबूत इरादा है उसको कहीं ना कहीं एक मजबूती प्रदान करेगा। तो मैं कहना चाहता हूं मेरे दोस्त कि जो लोग जो लोग ट्विटर कैंपेन में भाग लिए और जो लोग ट्विटर कैंपेन में नहीं भाग लिए, मैं सबसे कहना चाहता हूं अब आपका समय है और आपकी बारी है और आपको एक सफल बन, एक सफल इंसान बनना है। क्योंकि आपको पता है रेलवे इतनी बड़ी, रेलवे इतनी बड़ी फैक्ट्री मानी जाती है वैकेंसी की, आप सोच नहीं सकते हैं। सरकार चाहे तो हर एक युवा को खुश कर सकते हैं, लेकिन पता नहीं क्या है सरकार के मन में कि चार-चार साल डिले कर देती है वैकेंसी को, और बहुत सारे युवाओं की जो खुशी होती है वो खुशी छिन जाती है। क्योंकि सही समय पर सही खुशी अगर मिलती है तो शायद हमको लगता है कि लाइफ में इससे बढ़िया चीज और कुछ नहीं होती। तो मैं इसलिए आपके सामने आया हूं कि हम लोग जो ट्विटर कैंपेन किए और उस ट्विटर कैंपेन का एक पॉजिटिव फीडबैक मैं आपको दिखाने वाला हूं, जो कि आपको शायद दिख रहा होगा कि रेलवे भर्ती 2023 और 24, मैं हवा फायरिंग करने की बात मैं नहीं कह रहा हूं, मैं बस और बस आपके पॉजिटिविटी की मैं बात करना चाह रहा हूं। क्योंकि 2023 और 24 आप ये मान के चलिए कि वैकेंसी आएगी और आएगी ही, ये श्योर है, कंफ्यूजन में नहीं रहिएगा, नहीं तो बाद में आप कहिएगा कि सर अभी तो हमारी तैयारी ही नहीं हुई। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि रेलवे दो हज़ार, रे, रेलवे भर्ती 2023-24 का जो सिनेरियो है, उनके लिए जो नया अपडेट, हम लोगों की जो मेहनत काम आई है, वो हम लोगों का मेहनत है कि भर्ती का जो नया अपडेट है उसके लिए आप देख सकते हैं। हमको लगता है कि लाइफ में इतना ज्यादा पोस्ट हम आज तक नहीं देखे होंगे। तीन लाख बारह हजार आठ सौ पोस्ट आप देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पर मैंने लगाया है। और ये एक फैक्ट डेटा है, ये आप मान के चलिए कि जो डेटा मैं आपको दिखा रहा हूं ये एक फैक्ट डेटा है, क्योंकि ये संसद के हमारे राज्यसभा की जो मेंबर है उनके प्रश्नों का आंसर है। तो मैं कहना चाहता हूं कि जितने लोग लगे थे जोर शोर से लगे रहना है, लेकिन इतना ज्यादा वैकेंसी की मैं बात करना चाहता हूं और ये संभावित क्या है, कैसे हम लोगों को ये वैकेंसी दी जाएगी, नहीं दी जाएगी, मैं इन सारे बातों पे बात करेंगे। तो हम दिखाना चाहते हैं कि ये तीन सौ तीन लाख बेरासी बेरासी हजार आठ सौ पंचानवे जो पोस्ट है उनका क्या अपडेट है। तो ये भारत सरकार रेल मंत्रालय, हम लोग जानते हैं कि हमारा जो रेलवे मिनिस्ट्री है ये भारत सरकार के अंडर कंट्रोल में है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं मेरे दोस्त, ये रिसेंट का है और ये राज्यसभा के अंदर ये क्वेश्चंस आया, क्योंकि हम लोगों ने जो आवाज उठाया ना, क्योंकि हम लोगों की आवाज से, हम लोगों की आवाज से पूरी दुनिया बुलंद हो सकती है। अगर हम लोग आवाज को मजबूत करके रखेंगे तो शायद हमको लगता है कि हर एक चीज हम लोग पा सकते हैं और सही समय पर पा सकते हैं। तो मैं कहना चाहता हूं कि ये आप देख सकते हैं रिसेंटली आपका तेरह सत्रह तीन आपका 2023 का ये आप नोटिस देख पा रहे होंगे, इसमें प्रश्न का आंसर दिया गया है। तो जो प्रश्न किए, क्योंकि हम लोग सब सोशल मीडिया पर इतनी ज्यादा ट्विटर कैंपेन में भाग लिए, तो सोशल मीडिया पर बहुत लोग हैं जो कि हमेशा एक्टिव रहते हैं। तो हमारे राज्यसभा की जो मेंबर है रही है वो श्रीमती प्रियंका चतुर्वेदी जी, जिनको आज हम बहुत ही उनका आभार व्यक्त करता हूं, क्योंकि हम लोगों की आवाज को उन्होंने उठाया है। और हम हर एक राज्यसभा के मेंबर से, हर एक लोकसभा के मेंबर से मैं यही उम्मीद करता हूं कि सब लोग मिलकर के आवाज उठाइए, क्योंकि आप कल के दिन में आप भी एक युवा थे, कल के दिन में आपके साथ भी ये परेशानी थी, और आपका फर्ज बनता है कि हम लोगों का साथ देने का, हम लोगों की आवाज को और बुलंद करने का। तो हम कहना चाहते हैं इनका बस और बस भारत सरकार से यही इनके पास इनके इनका एक यही क्वेश्चन था कि भारतीय रेलवे में कर्मचारी की अगर कमी है तो कितनी कमी है, कितने सीट्स हैं, इनके इनको लेकर के इन्होंने रेल मंत्रालय को इन्होंने बोला कि रेल मंत्री साहब आप हमें यह बताएं कि जो सीटें अभी वैकेंट है और आपने जो सीट भर रखा है, कितनी सीटें भरी गई है और कितनी सीटें अभी रिसेंट में खाली है, क्योंकि बहुत सारे युवाओं का मैसेज आप देख सकते हैं ट्विटर कैंपेन में।
तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, उन्होंने ये क्वेश्चंस किया है कि क्या यह सच है कि रेलवे वर्तमान में रिक्त पद का तीन दशमलव एक दो लाख पदों की कमी का सामना कर रहा है, क्या यह सच है? उन्होंने रेल मंत्रालय को यह मैसेज किया। और दूसरा उन्होंने ये बोला, अगर ये सच है तो आप इसका ब्यौरा दीजिए। और उन्होंने ये भी बोला, यदि नहीं है तो आप ये भी बताइए कि जोन वाइज जो संख्या सीट अभी वैकेंट है हमें वो भी चाहिए। मेरे दोस्त, मैं आपसे कहना चाहता हूं, हम लोगों का ट्विटर कैंपेन बहुत हद तक सफल हुआ है। और लास्ट वाला जो पॉइंट है ये आपका है कि सरकार द्वारा देश भर में भारतीय रेलवे में अराजपत्रित पदों को भरने के लिए कदम उठाए गए के लिए क्या कदम उठाए गए हैं। उन्होंने रेल मंत्रालय से यह भी क्वेश्चन किया है कि आपने हमारे रेलवे भर्ती के लिए आपने क्या कदम उठाए हैं, रिसेंट में हमें ये अपडेट दें। और जाहिर सी बात है कि हम लोग ये हम लोग हम लोग इतना ज्यादा एक्टिव हुए और एक्टिव होना भी चाहिए, उसी का आज ये फीडबैक मिल रहा है, नहीं तो ये मैसेज दिखता भी नहीं, ये नोटिस दिखता भी नहीं। तो मैं कहना चाहता हूं, इसका उत्तर देखिए बहुत ही प्यार से हमारे जो अश्विनी वैष्णव हमारे हैं, जो कि रेल मंत्रालय के आप कह सकते हैं कि हेड हैं, उनका एक पॉजिटिव इंपैक्ट पर इस पर है, उनका एक पॉजिटिव सोच इन पर दिखा, जो कि कहीं ना कहीं ये बहुत बेहतरीन चीज माना जाता है। तो मैं आगे दिखाने वाला हूं कि हमारे जो रेल मंत्रालय की तरफ से जो इनका उत्तर आया है वो क्या है। तो उनका उत्तर यही था कि ये क्वेश्चंस हमारे थे और इस क्वेश्चंस का जो उत्तर थे उनके संबंध में उन्होंने एक विवरण दिया और उन्होंने एक चार्ट दिया। और हमें लगता है अगर आप इस चार्ट को अगर देखते हैं तो मेट्रो की वैकेंसी है, पूरे रेलवे जोन की वैकेंसी है, जितने भी रेलवे जोन्स है सारे रेलवे जोन्स की वैकेंसी है। और 21 रेलवे जोन्स की मैं बात करना चाहता हूं, उनकी वैकेंसी है और उनके हर एक सारे जोन्स के सारे जोन्स के सारे जोन्स के यहां पर सीट वैकेंट जो सीट है उनके बारे में उन्होंने बताया। और मैं कहना चाहता हूं कि टोटल कुल जोड़ करके उन्होंने दिखाया कि तीन लाख बारह हजार आठ सौ पंचानवे पोस्ट, और हमें लगता है कि यह बहुत ज्यादा है। और दूसरी बात उन्होंने यह भी बोला कि अगर तीन लाख बारह हजार आठ सौ पंचानवे पोस्ट की बात करते हैं तो जिसमें से ग्रुप डी के लिए एक लाख तीन हजार सात सौ उनहत्तर रिक्तियों के लिए पूर्ववर्ती अधिसूचनाओं के अंतर्गत भर्ती प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा रहा है। यानी कि जो ग्रुप डी की वैकेंसी थी वो लगभग आपका कंप्लीट होने जा रहा है। यानी एक लाख एक लाख जो वैकेंसी थी, लगभग एक लाख से थोड़ा ज्यादा ही है, ये अब अंतिम पड़ाव पे है। इतने सारे बच्चे को तो जॉब मिल रहा है। और इसके बाद उन्होंने ये भी बोला कि हमारा जो ग्रुप सी लेवल का जो पोस्ट होता है, जिसमें एनटीपीसी के थ्रू बहुत बच्चे अलग अलग लेवल में जाते हैं, तो सैंतीस हजार एक सौ पैंतीस अभ्यर्थी को पैनल में शामिल किया गया। आप देखिए, अगर एक लाख तीन हजार और यहां पर अगर सैंतीस हजार एक सौ पैंतीस पोस्ट को अगर आप ऐड कर देते हैं, हमको लगता है कि एक लाख चालीस हजार के अप्रॉक्स होगा। और अभी भी आपके पास एक लाख सत्तर हजार और एक लाख सत्तर हजार आप समझते हैं वैकेंसी, या पांच गो सीट के लिए अगर निकलता है तो लाखों लाख फॉर्म गिर जाते हैं। और एक लाख सत्तर हजार अगर पचास हजार करके भी हर एक साल दे दिए होते तो शायद कितने का घर खुश हो गया होता, कितने कितने लोग कितने लोग अपने मां बाप की जिंदगी को और दस साल बीस साल बढ़ा दिए होते। मैं आपसे कहना चाहता हूं मेरे दोस्त, आपको हमेशा तैयार रहना है। ये आप ये आपकी वजह से ये रिजल्ट आया है, ये हम लोगों की वजह से ये रिजल्ट आया है। तो हम लोगों को हमेशा तैयार रहना है, और तैयार तो रहना ही रहना है, मजबूती के साथ तैयार रहना है। ये नहीं कि बस कहने के लिए तैयार रहना, पूरा मजबूती के साथ अपना एफर्ट लगाना है। जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को फॉलो करना है और हम लोगों को आगे भी बढ़ना है। तो मैं कहना चाहता हूं मेरे दोस्त, आप इस चीज के लिए पूरा का पूरा दृढ़ निश्चय कर लीजिए, किसी भी सूरत में हमें नौकरी चाहिए। एक लाख सत्तर हजार पोस्ट है, अगर आपके सामने एक लाख भी वैकेंसी आ जाएगी ना, आप सोच सकते हैं एक लाख युवा, एक लाख युवा को और अगर नौकरी मिल जाती है तो समझ सकते हैं कि क्या खुशी होगी उनके घरों के अंदर। तो ये जो डेटा आप देख पा रहे हैं ये कहीं ना कहीं एक ऑथेंटिक डेटा है जो कि मैंने आपको दिखाया, ठीक है। और इसके बाद यहां पर हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं कि ये डेटा आपने देखा, और चूंकि देखिए आप जब तैयारी करते हैं ना तो उस रास्ते में बहुत ऐसे मोड़ पैदा होते हैं जो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा कारण बनता है आपके सिलेक्शन नहीं होने का। जो सिलेक्शन वाले बच्चे होते हैं उनका सिलेक्शन एकदम सीधा सटीक उनका रास्ता बना हुआ है, रूट बना हुआ है, उनके सिलेक्शन होंगे। लेकिन मास लेवल में जो बच्चे तैयारी करते हैं वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, वो यूट्यूब की दुनिया में खो जाते हैं, वो भूल जाते हैं वो किस लिए आए हैं तैयारी करने, वो भूल जाते हैं अपने मां बाप का दर्द, और वो भूल जाते हैं अपनी खुशी को क्योंकि फ्यूचर में उन्हें मिलनी है। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये जो आप देख पा रहे हैं कि आप कहते हैं कि समय कैसे बचाना है, और मैं कहता हूं कि आप अगर 18 घंटे भी काम करेंगे फिर भी आपके पास समय है अगर आप दिल से काम करते हैं।
अगर आप अपने दिमाग से, दिल से काम करते हैं, आपके पास बहुत समय है। लेकिन अगर आप दिल से काम नहीं करते हैं तो ये सोच के चलिए कि दो घंटा, तीन घंटा, पांच घंटा, दस घंटा, चौबीस घंटा भी आपको दे दिया जाए, हमको लगता है कि वो आपको लगेगा कि मेरे लिए बहुत कम है, और ऐसा आप फील करते होंगे। और आप इस चीज को सोचिएगा कि जिसको दिल से करते हैं ना, उस दिन शायद दिल से अगर वो काम कर लिए और करने के बाद जो खुशी मिलती है, शायद लाइफ में वो खुशी फिर देखने को नहीं मिलता है। और इसीलिए मैं कहना चाहता हूं कि अगर वो बच्चे, जो बच्चे पटना आए हैं, जो बच्चे किसी भी स्टेट में तैयारी करते हैं और जिनका सपना है कि हमको करना है, हमारे पास और ऑप्शंस है नहीं, हमको बस यही करना, एक लाख डेढ़ लाख सीट की वैकेंसी आएगी, इतनी सीट खाली है, इसमें सेलेक्ट होना है और मास लेवल में ये वैकेंसी है, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट है आपके लिए कि आप कर सकते हैं। और थोड़ा सा आपको यहां पे सतर्क रहना पड़ेगा कि कुछ चीज है जिससे लोग अपने रास्ते में भटक जाते हैं, वो रास्ता आपको चूज नहीं करना है। और इसीलिए हम हमेशा आपके साथ आते हैं और हमेशा आपकी पॉजिटिविटी को, हमेशा आपकी आवाज को हमेशा बुलंद करने का कोशिश करते हैं, ताकि मेरे वो भाई लोग जो घर में जिनके अंदर लगता है कि कुछ करना है लेकिन वो मायूस हो जाते हैं, मायूस नहीं होना है, क्योंकि हम लोग आपके साथ हैं। तो मैं कहना चाहता हूं किसी भी तरीके से आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, चाहे कुछ भी रीजन हो, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना हो, क्योंकि आप अगर पृथ्वी पर आए हैं, आप एक मास्टरपीस हैं, क्योंकि जो मास्टरपीस होता है वही इस पृथ्वी पर आता है और वही कुछ करके जाता है। इसलिए जो जैसे है अपने आप को बुलंद करिए कि हमसे होगा और हम करेंगे। शायद ये चीज आपको सारे डिस्ट्रक्शन, जितने भी डिस्ट्रक्शन के जितने भी फाटक हैं सबको तोड़ देगा और आप एक सही रास्ते पे जाएंगे। तो मैं कहना चाहता हूं कि आप सोशल मीडिया से बचिए। आपको मैं कहना चाहता हूं कि जो शॉर्ट्स यूट्यूब के दुनिया में आप खो जाते हैं और आपको लगता है कि नहीं हमें कुछ करना है और आप इन चीजों को भूल जाते हैं। और दूसरी बात कि अगर शॉर्ट्स की दुनिया में आप जाते हैं, यूट्यूब की दुनिया में आप जाते हैं, आप गर्लफ्रेंड बनाते हैं, आप बॉयफ्रेंड बनाते हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूं ये आपको जिंदगी भर खुशी नहीं देगा, ये आपको क्षण भर का खुशी देगा, ये जिंदगी भर का खुशी आपको नहीं देखा, नहीं देगा। क्योंकि उन लोगों से पूछिए जो लोग इनके दलदल में फंसते हैं। और मैं कहना चाहता हूं थोड़ा जगिए, थोड़ा अपने दिल पे हाथ लीजिए और कहिए ये जिंदगी हमारा, ये जिंदगी हमारा नहीं है, हमारा जिंदगी तो कुछ और है जहां हमें जाना है। और हमें लगता है कि आपको लास्ट में मैं ये कहना चाहता हूं कि दोस्त ऐसा बनाइए, दोस्त आप ऐसा बनाओ जो दोस्त आपको हमेशा कुछ ना कुछ सिखाता रहे।
जो दोस्त आपको हमेशा अपनी बात बताता रहे और जो दोस्त आपको हमेशा एक सही मार्गदर्शन में आपको लाता रहे। मैं ये कहना चाहता हूं क्योंकि आप देखते होंगे आपके दोस्त नए दोस्त बनते हैं, पुराने चले जाते हैं, फिर बनाओगे फिर चले जाएंगे। कोई दोस्त, वही दोस्त आपका रियल हो सकता है जो आपको समझता है। और इसीलिए हम कहना चाहेंगे मेरे दोस्त कि थोड़ा तैयार रहिए ना, थोड़ा तैयार रहिए ना। अभी आपका, अभी आपकी बारी है, आप करेंगे, आपके लिए बहुत बड़ा ऑप्शंस है, आप तैयार रहिए थोड़ा सा और थोड़ा सा दृढ़ निश्चय लीजिए। अगर यहां है एक एक पैसा का हिसाब करना है आपको, क्योंकि आप नहीं समझ पा रहे हैं अभी भी। अगर आप जिस दिन आप इस बात को समझेंगे तब तक हो सकता है कि आपकी गाड़ी बहुत आगे निकल गई होगी और उस दिन हमें लगता है कि फिर आपके पास कोई ऑप्शंस नहीं बचेगा। तो मैं कहना चाहता हूं कि थोड़ा सा तैयार होने की जरूरत है और खुश होने की जरूरत है कि इतनी सारी वैकेंसी अभी समय है, क्योंकि हमको लगता है कि इसके बाद अगर ये चुनावी साल गुजर जाएगा तो हमें लगता है कि कहीं ना कहीं ये चार साल पांच साल फिर आपका वो लाइफ भटक जाएगा, फिर आप पूरे डिमोटिवेट हो जाएंगे, फिर कोई ऑप्शंस नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, आप हमेशा मायूस रहेंगे क्योंकि इतनी सारी वैकेंसी लाइफ में लोग कभी नहीं देख पाता है। ऑप्शंस है, मेहनत करिए और मेहनत कीजिएगा, हमारा फुल सपोर्ट है। मिनिमम फीस में जितना होगा कि हम जितने में जी पाएंगे उतने में ही आपको पढ़ाएंगे, ऐसा चूंकि हमें फील होता है। हम आपको कभी ये नहीं कहेंगे पांच हजार दो, दस हजार दो, पच्चीस हजार दो, मैं ऐसा फीस कभी नहीं आपके पास लाऊंगा और मैं ये सोच के आपको पढ़ाऊंगा कि आपका सिलेक्शन हो। और जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा ना, उस दिन अगर आपका दिल करेगा तो आप हमें जहां बुला करके पार्टी देना चाहते हैं आप दे दीजिए, हम बहुत खुश होंगे। और अभी भी जो बच्चे कॉल करते हैं और जो बच्चे ये कहते हैं कि सर आज आपका पढ़ाया हुआ हमें काम आता है, तो शायद वो खुशी रात भर हमें सोने भी नहीं देता है। इसीलिए आप थोड़ा सा तैयार रहिए और अपने आप को थोड़ा पॉजिटिव बनाइए। आप एक मास्टरपीस हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। और इसीलिए मैं कहना चाहता हूं आपको मेरे दोस्त कि यहां पर एक चीज मैं कहना चाहता हूं, आज मुश्किल है, आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। बस उम्मीद मत छोड़ना, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। और मैं इसलिए ये कहना चाहता हूं कि आपको हारना नहीं है, आपको डाउन नहीं होना, आपको अप होना है, आपको ऊपर की सोचना, आपको नीचे की सोच सोचना ही नहीं है। तो मैं इसीलिए मैं आपके लिए हमेशा आऊंगा और नेक्स्ट ट्विटर कैंपेन के लिए हम लोग तैयार रहेंगे और जो ट्विटर कैंपेन होगा वो बता दिया जाएगा और हम लोग कोशिश करेंगे अपनी पॉजिटिव बातों को सरकार तक फिर से पहुंचाएं, उन सरकार को फिर से जगाएं ताकि उनको लगे कि युवा हमारी आवाज है।
तो मैं कहना चाहता हूं आपसे, थोड़ा तैयार रहिए, थोड़ा आपको मेहनत करना है, क्योंकि आवाज सिर्फ लगाते रहेंगे, सिर्फ रोड पे घूमते रहेंगे और डिस्ट्रैक्ट होते रहेंगे, कारण जो भी हो, लेकिन डिस्ट्रैक्ट होने के कारण बहुत सारे हैं। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपको बस और बस दुनिया में एक ही चीज ऐसा चीज है जो जिंदगी में कभी भी काम आएगा, वो बस और बस आपका नॉलेज है, वो बस और बस आपका पढ़ाई है। तो इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, चाहे सिचुएशन कैसा भी हो, चाहे सिचुएशन कैसा भी हो, आपको पढ़ाई नहीं छोड़ना है। ये मान के चलना है कि ये मेरा पहला काम है, चाहे दुनिया जाए कहीं भी, फर्क नहीं पड़ता है, हमें पढ़ना है। हमारा एज है पढ़ने का, पांच साल के बाद हम नहीं पढ़ पाएंगे। जबरदस्ती भी आपको कोई देगा पढ़ने के लिए, नहीं पढ़िएगा। जितना समय है यूटिलाइज कर लीजिए, नहीं तो फिर बाद में पछताने में के सिवा आपको कुछ नहीं बचेगा। इसीलिए मैं आपको कहना चाहता हूं, थोड़ा तैयार रहिए, हम आपका मदद करेंगे, हम जो भी हो सकता है मिनिमम फीस में आपको पढ़ाएंगे। लेकिन आज हम लोग ट्विटर कैंपेन किए, यूट्यूब से जो कुछ भी अपनी आवाज को ऊपर पहुंचाए, हमको लगता है कि उसका कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिस्पांस मिला। इसीलिए हमें लगा कि नहीं, ये बात आपको शेयर करना चाहिए। हमारे वो भाई लोग जो अभी भी मायूस हैं, उनको लग रहा है कि नहीं हमारी ट्विटर कैंपेन का कोई फायदा नहीं है, आप इस भ्रम में ना रहिए, आपकी आवाज बहुत ऊपर तक जाती है, आप में दम है। इसीलिए थोड़ा मेहनत कीजिए, पढ़ाई को नहीं छोड़ना है, कंटिन्यूटी को नहीं तोड़ना है, लग करके मेहनत करके रिजल्ट लेना है। और इसीलिए उन भाई लोगों के लिए जिनको लगता है कि नहीं आशीष सर से पढ़ना है, जिनको लगता है कि नहीं हमको प्लेटफॉर्म कोचिंग आकर के पढ़ना है, जिनको लगता है कि नहीं ऑनलाइन और ऑफलाइन के माध्यम से पढ़ना है, मैं उन बच्चों को निराश नहीं करूंगा। आप गांव में रहते हैं, गांव में रहिए, आप एफर्ट नहीं कर पाते हैं, पैसा नहीं कीजिए, आप गांव में रह करके पढ़ना चाहते हैं रहिए, लेकिन जो पटना में है वो जरूर इंस्टीट्यूट आइए। हमारे यहां जितनी तरह के कोर्सेज चल रहे हैं, अरे ये मौका बार बार नहीं मिलता है, एक बार दो बार आपको मेहनत करने का मौका आपके घर वाले देंगे, बार बार नहीं देंगे। बार बार आपका एज भी नहीं रहेगा कि आप बार बार मेहनत करेंगे। इसलिए जो समय है उस समय का सही सदुपयोग कर लीजिए, तो हमें लगता है कि इससे बेहतर कुछ नहीं होगा। इसीलिए हम उन भाइयों लोगों को कहना चाहते हैं कि एक बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग का मैंने बैच दिया था, उसमें बहुत सारे बच्चे एनरोल हुए। और उन बच्चों को मैं कहना चाहता हूं जो बच्चे ये कह रहे हैं कि नहीं अभी भी हम नहीं इनरोल हुए, अभी भी हमें करना है, चूंकि एक सिलेक्शन, चूंकि आप बेसिक साइंस अगर पढ़ते हैं और साथ में इंजीनियरिंग ड्राइंग अगर पढ़ते हैं, आपको पता है कि आप कितने नॉलेज के, आपके अंदर कितनी नॉलेज आ जाएगी। शायद ये आपको जिंदगी में, जिंदगी के किसी मोड़ पर काम आएगा।
तो मैं कहना चाहता हूं कि अगर उन भाइयों के लिए जो निराश हैं, जिनका रास्ता, जिनको अपना विजन क्लियर नहीं हो पा रहा है, मैं उनको कहना चाहता हूं कम फीस है आपके लिए और सुनहरा अवसर है आपके लिए। हमारी प्लेटफॉर्म की जो टीम है, शायद हमको लगता है कि नॉन टेक की दुनिया में तो सबसे आगे है। ये हम इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारे इंस्टीट्यूट का ये 20 वर्षों का एक्सपीरियंस है और एक एक यहां पर जितने भी टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ है, सबको ये बात पता है कि रास्ता क्या है। इसलिए अगर आप थोड़ा सा भी अगर भटकते हैं तो थोड़ा सा अपना सटीक रास्ता अपनाइए और आइए मेरे साथ, हम आपको दिल खोल करके आपको पढ़ाएंगे। और मैं कहना चाहता हूं कि जो बच्चे अभी भी जिनको लगता है कि नहीं हमें एएलपी के लिए पढ़ना है या किसी अदर कंपटीशन के लिए साइंस पढ़ना है, आप आइए और आप पढ़ के अपने आप को जरूर कहिएगा कि सर हम सही जगह पर हम अपना अटेम्प्ट लिए। और इसके साथ आपका साइंस के साथ जो लोग एएलपी की तैयारी करेंगे उनको इंजीनियरिंग ड्राइंग भी पढ़ना होगा, जो कि हमारा 4 से 5 पीएम में ये इवनिंग में आपका बैच होगा। इसका नौ सौ निन्यानवे रुपया ऑनलाइन में फीस था, लेकिन ये चार सौ निन्यानवे रुपया ये किए हैं, ये मैनेजमेंट के द्वारा नहीं किया गया। ये कहीं ना कहीं हमारे, हमको लगा कि नहीं हमारे वो बच्चे अभी भी लगता है कि उनको नहीं कर पाएंगे, यार नौ सौ निन्यानवे कहां से देंगे, चार सौ निन्यानवे में तो आप मोबाइल का रिचार्ज करते हो, एक बार चार सौ निन्यानवे का रिचार्ज हमारे इंस्टीट्यूट में भी करो, नॉलेज मिलेगा। टोटली के टोटली आपके टाइम जो है वो यूटिलाइज होंगे, नो वेस्टिंग। इसीलिए अगर आप करना चाहते हैं तो साइंस और ईडी मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में चार से पांच में आप ऑनलाइन या ऑफलाइन, ऑफलाइन में आएंगे उनका अलग फीस है, जो कि आपको ये कॉन्टैक्ट नंबर जो ऑफलाइन का है आप इन पे कॉल करके जरूर श्योर हो जाएंगे क्या फीस है, कब से ये बैच चलेंगे, क्या टाइमिंग है, आपको सारी चीजें पता चल जाएगा। और ये मंडे से आपका बैच अनाउंस है, तो आइए जुड़िए, ताकत बनाइए और दृढ़ निश्चय लीजिए कि इस बार रिजल्ट लेना है। मैं फिर से कहना चाहता हूं, मैं फिर से कहना चाहता हूं, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है ये लाइन, मैं फिर से कहना चाहता हूं, आज मुश्किल है, आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा। बस उम्मीद मत छोड़ना, बस उम्मीद मत छोड़ना मेरे दोस्त, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। इसी अंदाज में मैं कहना चाहता हूं कि तैयार रहिए, आइए मेरे साथ और मिल करके हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, तो चलिए इस वीडियो को यहीं रखेंगे, फिर मिलते हैं next video. Okay, bye bye.